हाय गाइस, सो हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं अपने लास्ट video से, जहां पे मैंने आपको दिखाया था कि अगर आपकी कॉल नोटिफिकेशंस, एसएमएस और व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन नहीं आ रहे हैं तो कैसे आप सही परमिशन डाल के वो एसएमएस नोटिफिकेशन रिसीव कर सकते हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो ये ऊपर कार्ड आ रहा है, आप प्लीज़ वो नोट, uh, वो video को देख लीजिएगा। ये उस video का सेकंड पार्ट है। इसमें मैं आपको uh, वो प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताने जा रहा हूँ जो काफ़ी लोगों ने मुझे बोला है कि उन्होंने boat storm smartwatch खरीदी लेकिन उनके पास कस्टम फेस वॉच वॉचेस जो watch faces है उसका ऑप्शन नहीं आ रहा है। सो, मैंने इस फ़ोन में फ्रेश ऐप इंस्टॉल करी है, परमिशन फर्स्ट टाइम दी है। अब हम लोग चेक कर लेते हैं कि ये जो लेटेस्ट ऐप है उसमें ये कस्टम फेस वॉचेस आपको मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं। सो गाइज उसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, डिवाइस में जाके सेटिंग्स में जाना पड़ेगा एंड डायल सेटिंग्स में जाना पड़ेगा। सो डायल सेटिंग्स में जब आप जाते हैं आपको ये जो डिफ़ॉल्ट फेस वॉचेस हैं, watch faces हैं, ये आपको दिखाई देंगे और ये आपका क्लाउड फेस वॉच है। अगर आप इस पर जाएंगे तो ये आपको बाकी क्लाउड वॉचेज़ हैं, I think बीस तीस जितने भी होंगे वो सारे यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। सो, सबसे पहले हम लोग किसी एक क्लाउड वॉच को डाउनलोड कर लेते हैं, watch face को। सो, मेरा नेट अभी थोड़ा सा स्लो है, शायद टाइम लग जाए। सो, आपके सामने मैं वॉच को, कस्टम वॉच को ऐड कर रहा हूँ। ये यहाँ पर डाउनलोड हो रहा है एंड अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। फिलहाल करंटली ये वाला आ, मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो ये सिंकिंग पूरी हो चुकी है एंड गाइस मेरा custom watch face जो cloud watch face है वो यहाँ पे सेट हो गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है क्योंकि मैंने सारी परमिशंस करेक्टली दी थी। सो cloud वाला हो गया। अब काफ़ी लोगों ने बोला कस्टम नहीं ऐड हो रहा है, ठीक है। So custom watch face add करने के लिए गाइस अगर आपको डिफ़ॉल्ट में चेंज करना है तो आप किसी पे भी क्लिक कर लेंगे, सेट watch face कर लीजिए। तो आपने देखा था मैंने क्लाउड से उठाया था, अभी मेरा दूसरा आ गया है जो ये वाला लगा था। ब्लू वाला करता हूँ, सेट watch face करता हूँ तो आप देखते हैं यहाँ पे चेंज हो गया। ये सब तो नॉर्मल है, ठीक है, आपका भी काम कर रहा होगा। कंप्लेंट इसके लिए आई है कि wallpaper watch face काम नहीं कर रहा है। तो देखते हैं, ये मैंने प्लस पे क्लिक किया, यहाँ पे आ गया। अभी आपसे कहता है आप अपना न्यू wallpaper देखिए। मैं यहाँ पे आ, या तो आप कैमरा शटर यूज़ कर सकते हैं, कैमरे से अपनी फ़ोटो खींच सकते हैं, या आप यूज़ कर सकते हैं अपने गैलरी से कुछ भी। सो, मैं गैलरी से उठा लेता हूँ। सो, ये एक फ़ोटो है, मैं इस फ़ोटो को लगाना चाहता हूँ अपना कस्टम फेस वॉच पे। सो, ये मैंने कर लिया गाइस। ये ऊपर जो आइकन है आप इसको मत भूलिएगा, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम की जड़ है कई बार लोगों के लिए। सो, ये जो ऊपर आइकन है इस पर आप प्रेस जब तक नहीं करेंगे आपका custom watch face नहीं लगेगा। तो आपने देखा है जैसे मैंने प्रेस किया यहाँ पे आ गया है। एंड गाइस अब आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको सैंपल के लिए दिख रहा है। अब मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, अब ये सिंक होगा इसके साथ, थोड़ा सा टाइम लग सकता है। आ, मेरा अभी फ़िलहाल थोड़ा सा इंटरनेट स्लो है तो आप थोड़ा सा चेंजेस देख रहे होंगे इस पर।
तो यूजुअली ये काफ़ी फास्ट होता है। मैं वॉच भी ऑन कर देता हूँ, आपको पता लगेगा कि वो कब चेंज हुआ है। तो ऐसा दिखेगा जैसा वो आपको ऊपर दिख रहा है सैंपल के लिए। मैं टैप कर रहा हूँ ताकि इसकी लाइट ऑन रहे जब ये चेंज हो। तो गाइज ये आपका custom watch face भी आपका लग गया है। एंड तो गाइज देखिए कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी अगर आपने सही से परमिशन दी है, आप सही से video में जैसा मैंने इंस्ट्रक्शन दी है अगर आप वैसा फॉलो करते हैं, ऊपर पे जो बटन था उसको लगाते हैं, आपको custom watch face set करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब कई लोग बोलेंगे कि सर आपका वर्जन कौन सा है ऐप का, तो अगर आप यहाँ से जाके चेक करेंगे, देखिए मैं फर्मवेयर 9 वर्जन पे हूँ, और अगर आप ऐप का वर्जन देखना चाहते हैं तो मैं आपको ऐप का भी वर्जन दिखा देता हूँ। सो गाइस जो मैं करंटली वर्जन यूज़ कर रहा हूँ वो आप देख सकते हैं, ये वाला वर्जन है, वर्जन 1.1.0। सो यही आई थिंक सबके पास होगा अगर आप एंड्रॉयड यूज़ कर रहे हैं, बिकॉज यही इसकी लेटेस्ट ऐप है। तो ये सारी सेटिंग्स आपके लिए वैसे ही काम करनी चाहिए जैसे कि मेरे लिए कर रही हैं। आई होप आपका ये custom watch face का इशू रिजॉल्व हो गया हो। अगर नहीं हुआ है तो प्लीज़ मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं डेफिनेटली आप लोगों की हेल्प करने की कोशिश करूंगा। बट जो प्रोसेस मैंने आपको बताया आई होप इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो पाए। Thank you guys for watching this video, have a nice day.